Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। मैं आज क्लास ट्वेल्थ की आरोह भाग दो बुक लेकर आई हूं आपके लिए। इसका प्रथम अध्याय यानी कि पहला अध्याय, पहला चैप्टर हम पढ़ने जा रहे हैं। यहाँ पर हमारे सामने एक कविता और एक गीत प्रस्तुत किया गया है। कविता है atmaparichay और गीत है एक दिन जल्दी जल्दी ढलता है। इन दोनों के ही रचयिता हरिवंश राय बच्चन जी हैं। ये कविताएं उन्होंने जो लिखी हैं, पहला जैसे जो कविता लिखी है atmaparichay, उन्होंने अपने जीवन में आए प्यार के बारे में लिखा है कि वो उनसे किस तरीके से आया और उसके बाद उनके जीवन में जो चीज़ें उतार चढ़ाव में हैं, वो जो फील कर रहे हैं, दुनिया को बता रहे हैं, सब चीज़ें अलग-अलग हैं। दुनिया के बाह्य आडंबरों के बारे में बता रहे हैं कि क्या चलता है और वो नहीं मानते उन चीज़ों को। इन सभी का वर्णन इस कविता के अंदर उन्होंने किया है। फिर दूसरा जो गीत है दिन जल्दी जल्दी ढलता है, उन्होंने ये चीज़ यहाँ पर अपनी वेदना व्यक्त करी है कि उनके इंतजार में कोई उनके घर पर नहीं है। यहाँ पर कि यहाँ उन्होंने पहले दो पैरा में तुलना करते हुए बताया है कि किस तरीके से एक पथिक और चिड़िया जो है शाम होते ही अपने घर की तरफ जाने के लिए आतुर रहते हैं, लेकिन उनको ये आतुरता नहीं है क्योंकि उनका इंतजार कर रहा घर में कोई भी नहीं है। ये दो चीजें इस पाठ में हमारे सामने प्रस्तुत की गई हैं। तो सबसे पहले जो हम देखेंगे वो है atmaparichay, अपने बारे में वो दुनिया को बता रहे हैं इस कविता के माध्यम में। मैं जग जीवन का भार लिए फिरता हूं, मैं फिर भी जीवन में प्यार लिए फिरता हूं। कर दिया किसी ने झंकृत जिनको छूकर, मैं सांसों के दो तार लिए फिरता हूं। मैं स्नेह सुधा का पान किया करता हूं, मैं कभी न जग का ध्यान किया करता हूं। जग पूछ रहा उनको जो जय की गाते हैं, मैं अपने मन का गान किया करता हूं। तो अब इस पाठ में उन्होंने क्या बोला, मैं जग जीवन का भार लिए फिरता हूं। मतलब ये जीवन जो ये यहाँ पे जीवन रहने वाले जो ले, लोग हैं वो जो आडंबर लगाते हैं, जो नियम कायदे बांधते हैं, उससे क्या हो जाता है, मेरा जीवन भार हो गया है, तो मैं उस भार रूपी जीवन को ढो रहा हूं, वो जीवन मैं अपने साथ लेकर चल रहा हूं, फिर भी जीवन में प्यारे लिए फिरता हूं। मतलब इतना सब कुछ है लेकिन तब भी मेरे जीवन में प्यार है। तो ये जब atmaparichay कविता लिखी गई थी उस समय उनकी प्रेमिका यानी कि उनकी प्रथम पत्नी उनसे बिछड़ गई थी। तो ये उनके जीवन का उद्गार था जो अब उससे बिछड़ चुके हैं, तो वहां पर अब उनके पास कुछ भी नहीं है। तो वही चीजें इन्होंने यहाँ व्यक्त करी हैं कि मैं इस ये जीवन मेरे लिए भार हो चुका है, उस भार को मैं अपने ऊपर ढो रहा हूं, लेकिन तब भी मेरे जीवन में प्यार है जिसे मैं अपने साथ लेकर चलता हूं।
कर दिया किसी ने झंकृत जिनको छूकर मैं सांसों के दो तार लिए फिरता हूं। ये जो मेरी सांसें हैं ये उन दो तारों के समान हैं जिसे किसी ने छू लिया और झंकृत कर दिया, अर्थात किसी के एहसास ने ये मेरे दिल में वो प्यार जगाया जिसके कारण मेरी सांसें जो हैं वो झंकृत होती हैं। बताते हैं ना, जैसे तार छुओ, सितार के वगैरह छुओ तो कैसे तो झन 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 करने लगते हैं, हिलने लगते हैं। तो वही चीज उन्होंने बोला, अपनी सांसों को क्या बताया, वो दो तार बताए, जैसे सितार के दो तार होते हैं उन तारों को बताया अपनी सांसें, और उनको किसी के एहसास ने छुआ था, कि किसी का प्यार उनको छुआ था। तो वो उन्होंने बताया कि कर दिया किसी ने झंकृत जिनको छूकर मैं सांसों के दो तार, यानी कि मेरे सांसी रूप सांस रूपी तारों को किसी ने छूकर उसमें प्यार भर दिया था। मैं इसने सुधा का पान किया करता हूं और मैंने प्यार रूपी शराब को पी रखा है। प्यार को एक शराब का नशा बताया है, प्यार का जो नशा होता है उसको शराब के नशे की तरह कंपेयर किया है। शराब पीने से जो नशा आता है वही नशा उससे कहीं ज्यादा मदमस्त नशा प्यार का होता है। तो वही उन्होंने बोला कि मैंने प्यार रूपी शराब को पी रखा है। मैं कभी ना जग का ध्यान किया करता हूं, जग पूछ रहा है उनको जो जग की गाते हैं, और मैं, मैंने कभी भी इस जग की कोई परवाह नहीं करी। मैं जग मैं कभी ना जग का ध्यान किया करता हूं, मैंने कभी भी इस जग की परवाह नहीं की है। जग पूछ रहा उनको जो जग की गाते हैं, मैं अपने मन का ज्ञान किया करता हूं। ये जग वाले उन्हीं की उन्हीं के बारे में पूछते हैं जो इसका गुणगान किया करते हैं। यानी कि यहाँ की वैभव संपदा जो है, जो एक दूसरे में बांटा करते हैं, मस्तियां किया करते हैं, सिर्फ उन्हीं को पूछते हैं, और मैं तो अपने मन में सिर्फ गान लिए फिरता हूं, अर्थात प्यार रूपी ज्ञान को मैंने अपने मन में रखा हुआ है और उसे लेकर चलता रहता हूं। अब इसकी व्याख्याएं कैसे करेंगे? प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित कविता atmaparichay से उद्धृत है। इसके रचयिता प्रसिद्ध प्रसिद्ध गीतकार हरिवंश राय बच्चन हैं। इस कविता में कवि जीवन को जीने की शैली बताता है, साथ ही दुनिया से अपने द्वंद्वात्मक संबंधों को उजागर करता है। यानी कि उसको जो है ना द्वंद्व है इस चीज को लेकर, मतलब जो भी नियम कायदे हैं जीवन के, उन जीवनों उन कायदों को वो फॉलो नहीं करते। इन्होंने अपने जीवन जीने के कायदे कुछ अलग ही बना रखे हैं। व्याख्या कैसे करेंगे? बच्चन जी कहते हैं कि मैं संसार में जीवन का भार उठाकर घूमता रहता हूं, उसके बावजूद मेरा जीवन प्यार से भरा पूरा है। जीवन की समस्याओं के बावजूद कवि के जीवन में प्यार है। उसका जीवन सितार की तरह है जिसे किसी ने छूकर झंकृत कर दिया है। फलस्वरूप उसका जीवन संगीत से भर उठा है। उसका जीवन इन्हीं तार रूपी सांसों के कारण चल रहा है।
उसने स्नेह रूपी शराब पी रखी है, अर्थात प्रेम किया है तथा बांटा है। उसने कभी संसार की परवाह नहीं करी। संसार के लोगों की प्रवृत्ति है कि वे उनको पूछते हैं जो संसार के अनुसार चलते हैं तथा उनका गुणगान करते हैं। कभी अपने मन की इच्छा अनुसार चलता है, अर्थात वह वही करता है जो उसका मन है। तो वो अप, जो संसार के चलने के जो नियम हैं, जो उनको पूछते हैं, उनके उनसे बिल्कुल उलट इन्होंने अपने नियम बना रखे हैं जिसके हिसाब से वो चलते हैं। मैंने निज उर्द में उद्गार लिए फिरता हूं, मैं निज उर के, उर के उपहार लिए फिरता हूं। है यह अपूर्ण संसार ना मुझको भाता, मैं स्वप्नों के संसार लिए फिरता हूं। मैं जला हृदय में अग्नि दहा करता हूं, सुख दुख दोनों में मगन रहा करता हूं। जग भव सागर तरने की नाव बनाए, मैं भव मौजों में मस्त बहा करता हूं। अब इस छंद में ये क्या कह रहे हैं, मैं निज उर में उद्गार लिए फिरता हूं। मैं निज में उद्गार लिए फिरता हूं, मतलब मेरा जीवन जो है इन कठिनाइयों के बावजूद भी खुश है। मतलब जीवन में जो उनकी कठिनाइयां आई हैं, सब कुछ आया है, उसके बावजूद भी वो खुशी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। मैं निज उर के उपहार लिए फिरता हूं, और मेरे दिल को जो उपहार मिले, मेरे हृदय में जो उपहार, यानी उन उद्गारों के रूप में, यानी इन कठिनाइयों के रूप में जो भी अच्छे क्षण मेरे पास बीते थे, उनका, उनकी जो मैंने यादें अपने उर में यानी अपने हृदय में संभाल कर रखी हैं, वो मेरे लिए जीवन भर का उपहार है और इनको ही मैं अपने साथ हमेशा संजोकर चलता रहता हूँ। है ये अपूर्ण संसार ना मुझको भाता, मैं सपनों का संसार लिए फिरता हूँ। और इन्होंने संसार को अपूर्ण बताया है। क्यों? क्योंकि ये हमेशा ऐसी चीजों के पीछे भाग रहा है जिसका कोई मतलब नहीं। वैभव, संपत्ति, धन, मान, सम्मान, तो वही इन्होंने बोला इसके चलते ये संसार अभी अपूर्ण है, क्योंकि ये संसार का जो सार है, स्नेह, प्यार, उसको वो लोग देखते ही नहीं है। तो इसलिए संसार को उन्होंने बोला कि ये अपूर्ण है। मैं इस अधूरे संसार से, से कोई मतलब नहीं रखता, मुझे ये अधूरा संसार बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मैं तो सपनों का संसार, मेरे जो अपने सपने हैं, मैंने उसका अपना एक अलग ही संसार बना रखा है और मैं उसी स्वप्न रूपी संसार में ही जीता हूं और मुझे वही भाता है। मैं जला हृदय में अग्नि दहा करता हूं। अब मेरे हृदय में जो है तकलीफें हैं, मेरा प्यार मुझसे बिछड़ा है, तो क्या है, मेरे हृदय में तकलीफें हैं और मेरा जीवन इसमें तड़प रहा है, यानी कि इस मेरा हृदय इस अग्नि में जल रहा है और मैं इसी में अपने आप को जलाना पसंद भी करता हूं। सुख दुख दोनों में मगन रहा करता हूं। माना कि मुझे अगर दुख मिले हैं तो जो सुख मिले हैं दोनों में ही मुझे बहुत मजा आता है, मैं इन्हीं में खुश हूं। ये नहीं कि दुख है तो रो रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं। सुख और दुख दोनों में ही मैं मगन रहता हूं।
जग भव सागर तरने की नाव बनाए, ये पूरा संसार जो है इस संस, इस संसार में जीने के लिए कर्म रूपी नाव चलाता रहता है, अर्थात अपने वैभव संपत्ति सब इकट्ठा करता रहता है। मैं भव मौजों में मस्त बहा करता हूं और मैं इस संसार के में जीने का मजा लेता हूं। मतलब अर्थात उनका कि मैं संपत्ति एकत्र नहीं करता, मैं यहाँ इस संसार में आए सभी क्षणों को बहुत ही मस्ती के साथ व्यतीत करता हूं। मुझे कोई टेंशन नहीं है कि मुझे ये एकत्र करना है या मेरा टारगेट है, ऐसा उन्होंने कुछ नहीं अचीव किया। उन्होंने क्या कहने का मतलब है कि मुझे इस संसार में सिर्फ जीने का मजा लेना है, और भव मतलब इस दुनिया में, इस दुनिया में जीने के जो मजे हैं मैं उनको लेता फिरता हूं। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित कविता atmaparichay से अवतरित है। इसके रचयिता प्रसिद्ध गीतकार हरिवंश राय बच्चन है। इस कविता में कवि जीवन को जीने की शैली बताता है, साथ ही दुनिया से अपने द्वंद्वात्मक संबंधों को उजागर करता है। देखिए, प्रसंग सभी जगह लगभग एक ही रहेगा क्योंकि पूरे कविता का सार ही एक ही है, तो इसलिए हर जगह प्रसंग सेम रहेगा। द्वंद्व कर रहे हैं जीवन, जो भी दुनिया में लोग हैं उनके जीवन के तरीके और उनके जीवन के तरीके हरिवंश राय जी के अलग अलग हैं, तो वो द्वंद्वात्मक उनका चलता रहता है। व्याख्या, कवि अपने मन के भावों को दुनिया के सामने कहने की कोशिश करता है। उसे सुखी, सुखी के जो सुख के जो उपहार मिले हैं उन्हें वह साथ लिए फिरता है, उन्हें यह संसार अधूरा लगता है, इस कारण यह उसे पसंद नहीं करते हैं। वह अपनी कल्पना का संसार लिए फिरते हैं, उसे प्रेम से भरा संसार अच्छा लगता है। वह कहता है कि मैं अपने हृदय में आग जलाकर उसमें जलता हूं, अर्थात मैं प्रेम की जलन को स्वयं ही सहन करता हूं। प्रेम की दीवानगी में मस्त होकर जीवन के जो सुख दुख आते हैं उसमें मस्त रहता हूं। यह संसार आपदाओं का सागर है। लोग इसे पार करने के लिए कर्म रूपी नाव बनाते हैं, परंतु कवि संसार रूपी सागर की लहरों पर मस्त होकर बहता है, उसे संसार की कोई चिंता नहीं है। यानी कि ऐसा नहीं है कि दिखावे के लिए वो जी रहे हैं, वो अपना जीवन मस्त से मस्ती से बिता रहे हैं, उन्हें किसी को कोई चीज दिखावा नहीं करना। जहां पर लोग हर एक चीज संपदा इकट्ठी करने की कोशिश कर रहे हैं, उनके अंदर वो सारी चीजें नहीं है। मैं यौवन का उन्माद लिए फिरता हूं, उन्मादों में अवसाद लिए फिरता हूं। जो मुझको बाहर हंसा रुलाती, भीतर मैं हाय किसी की याद लिए फिरता हूं। कर यत्न मिटे सब सत्य किसी ने जाना, नादान वही है हाय जहां पर दाना। फिर मूड ना क्या जग जो इस पर भी सीखे, मैं सीख रहा हूं सीखा ज्ञान भुलाना। अब इनमें इन दोनों छंदों में क्या कह रहे हैं, मैं यौवन का उन्माद लिए फिरता हूं। जब युवा अवस्था होती है तो एक मस्ती ही अलग होती है, तो उन्होंने वही बोला, मैंने अपने ऊपर युवा अवस्था का जो पागलपन है मैं वो लेकर फिरता हूं।
उन मादों में अवसाद और इसी पागलपन में मेरे पास जो दुख है मैं उन्हें अपने साथ लेकर चलता रहता हूं। जो मुझको बाहर हंसा रुलाती भीतर है। और ये सभी उन्माद जो हैं, जो पागलपन के जो दुख हैं, ये मुझे बाहर तो हंसाती है लेकिन अंदर की तरफ रुलाती है, मतलब मेरा हृदय रोता है। मैं हाय किसी की याद लिए फिरता हूं। उनके जीवन में उनकी जो प्रेयसी आई उसकी याद वो लेकर चलते हैं अपने साथ में। कर यत्न मिठे सब सत्य किसी ने जाना, नादा वही है हाय जहां पर दाना। सभी ने बहुत, सब लोग इस जीवन में बहुत यत्न करते हैं, लेकिन किसी भी, किसी ने भी इस जग के सत्य को नहीं जाना है। नादा वही है हाय जहां पर दाना। सभी लोग यहां पर नादान हैं, वो लोग नहीं जानते कि इस संसार में दाना कहाँ है। दाना अर्थात हमारा अचीवमेंट, हमारा टारगेट क्या होना चाहिए, वो यहाँ पर लोगों को नहीं पता, इसीलिए यहाँ पे संसार के लोगों को नादान बताया। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सभी लोग उन सब चीजों के पीछे भाग रहे हैं जिसका कोई अर्थ नहीं है। कवि के अनुसार उनके लिए इस जीवन का सार है स्नेह, प्यार। तो वही चीज उन्होंने बोली है कि यहाँ पर नादान वही हैं, यानी कि सब बेवकूफ वही हैं जो उस धन संपदा के पीछे भाग रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में वो सब चीजें व्यर्थ हैं। फिर मूढ़ ना क्या जग जो इस पर भी ना सीखे। अब ये जग जब बेवकूफ ही है जो इतना सब समझाने पर भी ना सीखे। मैं सीख रहा हूं सीखा ज्ञान भुलाना, अर्थात मैंने इस दुनिया की जो रीत सीखी थी मैं उस सभी ज्ञान को भुलाकर आगे चलने के रास्ते ढूंढ रहा हूं। मतलब जो भी इस दुनिया की चलने की रीत थी जो मैंने अभी तक सीखी थी, मैं उन सभी सीखों को भुला रहा हूं। अब अपने लिए वो अपना ही एक नया संसार उन्होंने बनाया है जो स्नेह प्यार से बना है, तो इसलिए वो जो सारी रीति थी इस संसार में चलने की, वो सारा ज्ञान इनको भुलाना अब है, और वही चीजें वो सब भुला रहे हैं। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित कविता से उद्धत है। इसके रचयिता प्रसिद्ध प्र, प्रसिद्ध रच, रचयिता गीतकार हरवंश राय बच्चन है। इस कविता में कवि जीने की शैली बताता है, साथ ही दुनिया से अपने द्वंद्वात्मक संबंधों को उजागर करता है। अब व्याख्या क्या है? कवि कहता है कि उसके मन पर जवानी का पागलपन सवार है, वह उसकी मस्ती में घूमता रहता है। इस दीवानेपन के कारण उसे अनेक दुख भी मिले हैं, वह इन दुखों को उठाए हुए घूमता है। कवि को जब किसी प्रिय की याद आती है तो उसे बाहर से हंसा जाती है, परंतु उसका मन रो देता है। अर्थात याद आने पर कवि मन, कवि का मन व्याकुल हो जाता है। अर्थात जो उसको सारी चीजें हैं उसके प्यार के रिलेटेड, वो उसे जब याद आती हैं तो वो रोने लगता है। कवि कहता है इस संसार में लोगों ने जीवन सत्य को जानने की कोशिश की, परंतु कोई भी सत्य नहीं जान पाया है। इस कारण हर व्यक्ति नादानी करता दिखाई देता है। ये सभी मूर्ख हैं।
जहां समझदार व चतुर होते हैं। हर व्यक्ति वैभव संपदा भोग सामग्री की तारी की सामग्री की तरफ भाग रहा है, अर्थात उन चीजों के पीछे भाग रहा है। इसीलिए संसार को नादान या मूर्ख कहा है, उन चीजों के पीछे भाग रहा है जिसका इस संसार में कोई मोल नहीं है। हर व्यक्ति अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए भाग रहा है, वे इतना सत्य भी नहीं सीख रहे। कवि कहता है कि मैं सीखे हुए ज्ञान को भूलकर नई बातें सीख रहा हूं, अर्थात सांसारिक ज्ञान की बातों को भुलाकर मैं अपने मन के कहे के अनुसार चलना सीख रहा हूं। तो जो भी उन्होंने सांसारिक जो भी ज्ञान है, अर्थात इस जीवन में जीने के जो भी नियम है सीखे हैं, उन सभी को भुलाकर वो अपने लिए एक नए संसार के नियम कायदों को बना रहे हैं, अपने मन के अनुसार वो चलते हैं। आगे कविता है, मैं, मैं और और जब मैं कहाँ का नाता, मैं बना बना कितनी जग रोज मिटाता। जग जिस पृथ्वी पर जोड़ा करता वैभव, मैं प्रतिपग उस पृथ्वी को ठुकराता। मैं निज रोदन में राग लिए फिरता हूं, शीतल वाणी में आग लिए फिरता हूं। हो जिस पर भूपों के प्रासाद निछावर, मैं वा खंडर का भाग लिए फिरता हूं। अब इनमें क्या बोल रहे हैं, जो पहला छंद है देखेंगे, मैं और और जब और कहाँ का नाता। अब इन्होंने जो बोला है मैं, यानी कि मैं इस अपने लिए, और जब इस संसार के लिए, और कहाँ नाता, मतलब मेरा इस संसार से नाता नहीं है, क्योंकि वो अपने अनुसार चल रहे हैं जीवन, मेरा इस संसार के साथ नाता नहीं है। मैं बना बना कितनी रोज मिटाता, यानी कि मैं रोज अपने लिए एक नया जग बनाता हूं और रोज मिटाता हूं। अर्थात मेरे रास्ते में आने वाले बहुत से लोग हैं जो मेरे जीवन का भाग बनते हैं, लेकिन फिर दूसरे दिन वो जो वो स्वरूप होता है वो बदल जाता है। जग जिस पृथ्वी पर जोड़ा करता वैभव, यानी कि इस संसार में लोग जो हैं अपने लिए वैभव संपत्ति जोड़ा करते हैं। मैं प्रतिपग उस पृथ्वी को ठुकराता हूं, और ऐसी पृथ्वी जहां पर लोग अपने लिए वैभव संपत्ति सब जोड़ते हैं, मैं ऐसी पृथ्वी यानी कि ऐसे संसार को ठुकराता हूं, मुझे ऐसा संसार जीने के लिए नहीं चाहिए। मैं निज रोदन में राग लिए फिरता हूं, अर्थात मेरे अंदर जो रुंदन है यानी जो तकलीफ है, दुख है, तब भी मेरे उस रोदन में अपना ही राग है, अर्थात मुझे अपने उस तकलीफ में भी मजा आ रहा है जीने का। शीतल वाणी में आग लिए फिरता हूं, यानी मेरी वाणी एकदम शीतल है, शांत है, लेकिन उसमें अंदर देखा जाए तो आग ही आग है, अर्थात मतलब उसके अंदर बहुत कुछ छिपा है जिसे मैं बाहर निकालना चाहता हूं।
हो जिस पर भूपों के प्रासाद निछावर, मैं वह खंडर का भाग लिए फिरता हूं। और मेरे अंदर जो फीलिंग्स हैं, जो इच्छाएं हैं, जो भावनाएं हैं, वो ऐसी अनमोल हैं कि उस पे मैं भूपों यानी राजाओं के महलों को भी निछावर कर दूं। माना मेरे अंदर जो फीलिंग्स हैं वो खंडर हैं भली, क्योंकि वो अब वो जो उनकी प्रेयसी थी अब उनके पास नहीं है, तो अब उनका उनकी यादों का खंडर ही उनके अंदर है। तो उसको उन्होंने क्या बोला है, वह खंडर का भाग लिए, मतलब मेरे अंदर यादों का जो खंडर बचा हुआ है वो खंडर इतना अनमोल है कि उसके ऊपर मैं राजाओं के महलों को भी निछावर कर दूं, यानी मेरी यादें मेरे लिए बहुत ही ज्यादा अनमोल हैं। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित कविता atmaparichay से उद्धत है। इसके रचयिता प्रसिद्ध गीतकार हरिवंश राय बच्चन हैं। इस कविता में कवि जीवन को जीने की शैली बताता है, साथ ही दुनिया से अपने द्वंद्वात्मक संबंधों को उजागर करता है। कवि कहता है कि मुझ में और संसार दोनों में कोई संबंध नहीं है, संसार के साथ मेरा टकराव चल रहा है। कवि अपनी कल्पना के अनुसार संसार का निर्माण करता है, फिर उसे मिटा देता है। यह संसार इस धरती पर सुख के साधन एकत्रित करता है, परंतु कवि हर कदम पर धरती को ठुकराया करता है, अर्थात वह जिस संसार में रह रहा है उसी के प्रतिकूल आचार विचार रखता है। कवि कहता है कि वह अपने रोदन में भी प्रेम लिए फिरता है, यानी कि वो जो रो रहा है, जो उसको तकलीफ है, उसमें भी वो खुश रहता है। उसकी शीतल वाणी में भी आग समाई हुई है, अर्थात उसमें असंतोष झलकता है। उसका जीवन प्रेम में निराशा के कारण खंडर सा है, फिर भी उस पर राजाओं के महल न्योछावर होते हैं। ऐसे खंडर का वह एक हिस्सा लिए घूमता है जिसे महल पर भी न्योछावर कर सकता है। अब इन आखिरी छंदों में देखेंगे, मैं रोया इसको तुम कहते हो गाना, मैं फूट पड़ा तुम कहते हो छंद बनाना, क्यों कवि कहकर संसार मुझे अपनाए, मैं दुनिया का हूं एक नया दीवाना। मैं दीवानों का वेश लिए फिरता हूं, मैं मादकता निशेष लिए फिरता हूं, जिनको सुनकर जग झूम झुके लहराए, मैं मस्ती का संदेश लिए फिरता हूं। अब वो बताते हैं कि वो एक कवि हैं, तो अब कवि हैं तो कहते हैं कि जब मैं रोया, यानी कि मेरे अंदर के दुख दुख जब आए तो तुमने बोला कि मैंने गीत रच दिए, और जब मैं फूट फूट कर रोया, यानी कि मेरे अंदर की तकलीफ जब मैंने आपको बयां करी तो आपने बोला गीत है वो, तुमने गीत का निर्माण कर दिया, और जब मेरे दिल की तकलीफ में मैं फूट फूट कर रोया तो तुमने बोला मैंने छंदों का निर्माण कर दिया।
क्यों कवि कहकर मुझको कहकर संसार मुझे अपनाए, मुझे कवि मुझे कवि कहकर ये संसार क्यों अपनाता है? मैं तो इस संसार का एक दीवाना हूं, मैं एक नया दीवाना हूं, यानी कि मुझे प्यार हुआ है तो मैं एक नया दीवाना हुआ, तो मुझे ये संसार कवि ना कहे, मुझे दीवाना कहे। मैं दीवानों का वेश लिए फिरता हूं, मैं दीवाना हूं तो दीवानों का परिवेश, मतलब मैंने उसका वेश धारण करके मैं फिरता रहता हूं। मैं मादकता निशेष लिए फिरता हूं, अर्थात मेरे अंदर वो मादकता यानी कि जो दीवानों के अंदर जो पागलपन होता है वो मैं अपने अंदर लेकर फिरता हूं। जिनको छूकर जग झूम उठे, अगर वो जग इस पागलपन यानी अर्थात इस प्यार को समझ जाए तो उसको पाकर वो झूम उठेगा, इस मादकता के आगे वो झुक जाएगा और जब इसको अपना लेगा तो उसकी मादकता यानी कि उसके नशे में वो लहराता रहेगा। मैं मस्ती का संदेश लिए फिरता हूं, अर्थात मेरे पास इस संसार के लिए संदेश है, अर्थात वो अपनी चिंताओं को भूल जाए और मदमस्त हो जाए, वो संदेश मैं अपने साथ लेकर चलता हूं। इसकी व्याख्या कैसे करेंगे? पहले प्रसंग, प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित कविता atmaparichay से उद्धत है। इसके रचयिता प्रसिद्ध गीतकार हरिवंश राय बच्चन हैं। इस कविता में कवि जीवन को जीने की अपनी शैली बताता है, साथ ही दुनिया से अपने द्वंद्वात्मक संबंधों को उजागर करता है। अब व्याख्या में क्या करेंगे? कवि कहता है प्रेम की पीड़ा के कारण उसका मन रोता है, अर्थात हृदय की व्यथा शब्दों के रूप में प्रकट हुई। उसके रोने को संसार गाना मान बैठा और जब वेदना अधिक हुई तो वह दुख को शब्दों के माध्यम से व्यक्त करता है, तो संसार इस प्रक्रिया को छंद बनाना कहता है। कवि प्रश्न करता है कि यह संसार मुझे कवि के रूप में अपनाने के लिए तैयार क्यों है? वह स्वयं को नया दीवाना कहता है जो हर स्थिति में मस्त रहता है। समाज उसे दीवाना क्यों नहीं स्वीकार करता? वह दीवानों का रूप धारण करके संसार में घूमा घूमता रहता है। उसके जीवन में जो मस्ती शेष रह गई है उसे लिए वह घूमता रहता है। इस मस्ती को सुनकर सारा संसार झूम उठता है। कवि के गीतों की मस्ती सुनकर लोग प्रेम से झुक जाते हैं तथा आनंद से झूमने लगते हैं। मस्ती के संदेश को लेकर कवि संसार में घूमता है, जिसे लोग गीत समझने की भूल कर बैठते हैं। तो उसके अंदर जो मस्ती है वो सभी बताती है। तो इस तरीके से जो हमारी प्रथम कविता थी atmaparichay, वो यहाँ पर खत्म होती है। अब हमारा जो दूसरा इसी पार्ट में है गीत।
दिन जल्दी जल्दी ढलता है, अब हम वो पढ़ेंगे। अब जैसे हमने बताया था दिन जल्दी जल्दी ढलता है, इसमें कवि अकेले हैं तो उनका इंतजार करने वाला कोई नहीं है, तो इसका वर्णन उन्होंने आखिरी छंद में किया है। पहले छंद में वो बता रहे हैं कि किस तरीके से एक पथिक यानी कि रास्ते पे चलने वाला व्यक्ति जल्दी जल्दी कदम बढ़ाता है कि शाम होने वाली है। पथिक का वर्णन किया है यहाँ पर। हो ना जाए पथ में रात कहीं, मंजिल भी तो दूर नहीं, यह सोच थका दिन का पंथी भी जल्दी जल्दी चलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। तो यहाँ पे इन्होंने क्या बोला, हो ना जाए पथ में रात। अब रात में एक पथिक जो है वो शाम के समय एक पथिक, पथिक कौन होता है, जो रास्ते पर चल रहा है, अपने गंतव्य की चाहे अपने घर की तरफ जा रहा है। तो वही उन्होंने बोला कि एक पथ का पंथी जो है वो जल्दी जल्दी अपने कदम बढ़ा रहा है, क्योंकि जो है मंजिल अभी दूर नहीं, अर्थात उसका जो घर है वो ज्यादा दूर नहीं है और शाम होने वाली है, शाम हो गई है, तो उसे उसने क्या सोचा कि मैं जल्दी जल्दी कदम बढ़ा लूं और अपने घर की तरफ जल्दी से पहुंच जाऊं, क्योंकि दिन जो है वो बहुत ही जल्दी ढल जाता है। होना जाए पथ में रात कहीं, तो पथिक क्या सोच रहा है, कहीं रात पथ में यानी रास्ते में ही रात ना हो जाए। मंजिल भी तो दूर नहीं, अर्थात उसकी जो मंजिल है अर्थात उसका घर वो अभी दूर तो नहीं है और उसके घर में उसके बहुत सारे लोग इंतजार कर रहे हैं, तो उसे जल्दी घर पहुंचना है। यह सोच थका दिन का पंथी भी जल्दी जल्दी चलता है। दिन भर का थका वो पंथी यानी कि वो पथिक जो रास्ते में चल रहा है, जब वो ये सोचता है कि कहीं रास्ते में ही रात ना हो जाए और घर में इतने सारे लोग, बीबी बच्चे, माता पिता सब इंतजार कर रहे हैं, ये सोचते ही उसके कदम और जल्दी जल्दी चलने लगते हैं कि कहीं दिन जल्दी ना ढल जाए और पथ में ही कहीं रात ना हो जाए। तो इसको क्या दिया है, प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित गीत दिन जल्दी जल्दी ढलता से है उद्धत है। इसके रचयिता प्रसिद्ध गीतकार हरिवंश राय बच्चन है। इस गीत में कवि ने एकाकी जीवन की कुंठा तथा प्रेम की व्याकुलता का वर्णन किया है। उनको किस तरीके से तकलीफ है अपने अकेलेपन की, ये चीजें इस पूरी कविता में उन्होंने बताई है। कवि जीवन की व्याख्या करता है, वह कहता है शाम होते देखकर यात्री तेजी से चलता है कि कहीं रास्ते में रात ना हो जाए। उसकी मंजिल मंजिल समीप ही होती है, इस कारण वह थका होने के बावजूद भी जल्दी जल्दी चलता है। लक्ष्य प्राप्ति के लिए उसे दिन जल्दी ढलता प्रतीत होता है। रात होने पर पथिक को अपनी यात्रा बीच में ही समाप्त करनी पड़ेगी, इसलिए थकित शरीर में भी उसका उल्लसित, तरंगित और और आशान्वित मन उसके पैरों की गति कम नहीं होने देता। यानी कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि उसको रास्ते में रात हो जाए तो उसका वो सफर पूरा नहीं हो जाएगा और बीच में उसे अपना सफर रोकना पड़ेगा। इस डर से वो जल्दी जल्दी अपने कदमों को बढ़ाता है।
आगे की छंद में क्या है? बच्चे प्रत्याशा में होंगे, नीड़ों से झांक रहे होंगे, यह ध्यान परों में चिड़ियों के भरता कितनी चंचलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। अब दूसरे छंद में उन्होंने चिड़ियों का वर्णन किया है। जब चिड़िया भी शाम होते ही घर की तरफ जाती हैं उसका बताया क्या है, बच्चे प्रत्याशा में होंगे, यानी कि बच्चों को आशा लगी होगी। किस चीज की? भूखे हैं भाई, पूरे दिन के भूखे हैं। प्रत्याशा मतलब इस चीज की आस है कि माता पिता आएंगे और हमको भोजन देंगे। इस आशा में वो नीड़ों से झांक रहे होंगे, अर्थात अपने घोंसलों से नीचे की तरफ झांक रहे होंगे कि जल्दी ही हमारे माता पिता आ जाएंगे। यह ध्यान परों में चिड़ियों के भरता कितनी चंचलता है। जैसे ही उन्हें ये सब ध्यान आता है कि बच्चे जो हैं घोंसलों में उनकी आशा में झांक रहे होंगे, जैसे ही चिड़ियों को यह ध्यान आया उनकी पंखों में तुरंत ही गति आ जाती है और वह तेजी तेजी से अपने घोंसलों की तरफ उड़ने लगती हैं। दिन जल्दी जल्दी ढलता है, वो ये इसलिए क्योंकि दिन जो है बहुत ही जल्दी ढल जाता है, मतलब रात होने से पहले चिड़िया जो है वो अपने घोंसलों में अपने बच्चों के पास में पहुंच जाना चाहती हैं, क्योंकि उन सभी का इंतजार, चिड़ियों का इंतजार उनके बच्चे कर रहे हैं। अब प्रसंग आएगा पहला। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्यपुस्तक आरोह भाग दो में संकलित गीत जिन जल्दी जल्दी ढलता से उद्धत है। इस गीत के रचयिता हरिवंश राय बच्चन है। इस गीत में कवि ने एकाकीन जीवन की कुंठा तथा प्रेम की व्याकुलता का वर्णन किया है। कवि प्रकृति के माध्यम से उदाहरण देता है कि चिड़िया भी दिन ढलने पर चंचल हो उठती हैं, वे शीघ्रातिशीघ्र अपने घोंसलों में पहुंचना चाहती हैं। उन्हें ध्यान आता है कि उनके बच्चे भोजन आदि की आशा में घोंसलों से बाहर झांक रहे होंगे। यह ध्यान आते ही उनके पंखों में तेजी आ जाती है और वे जल्दी जल्दी अपने घोंसलों में पहुंच जाना चाहती हैं। अब आखिरी छंद में उन्होंने अपने बारे में बताया है। मुझे मिलने को कौन विकल, मैं हूं किसके हित चंचल, यह प्रश्न शिथिल करता पद को भरता उर में विहलता है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है। तब वो बोलते हैं कि मेरा इंतजार कौन कर रहा है, क्या मुझसे मिलने को कौन विकल, यानी कि मेरे मुझसे मिलने के लिए कोई भी व्याकुल नहीं है, मेरा कोई भी इंतजार नहीं कर रहा है। मैं हूं किसके हित चंचल, अर्थात मेरा दिल जो है उससे मिलने के लिए क्यों चंचल हो, जब मेरे इंतजार ही कोई नहीं कर रहा, मैं किसी से मिल, कोई मैं, है ही नहीं मेरे को चाहने वाला जिसको मिलने के लिए मेरा मन चंचल हो, जिसके कारण मेरे पैर जब कोई नहीं है तो मेरे पैर जो हैं ये रास्ते में ही शिथिल हो जाते हैं, अर्थात रुक जाते हैं। भरता मन में विहलता, और ये विचार जैसे ही मेरे हृदय में आता है तुरंत ही मेरा मन जो है विहलता से भर उठता है, यानी कि मैं बहुत बेचैन हो जाता हूं और पत्नी मेरे रास्ते जो हैं, मतलब रास्ते में मेरे जो कदम हैं वो तुरंत ही रुक जाते हैं, शिथिल हो जाते हैं, मतलब तुरंत ही रुक जाते हैं। दिन जल्दी जल्दी ढलता है, अर्थात क्यों ये दिन बहुत ही जल्दी जल्दी ढल रहा है। इसकी प्रसंग देखेंगे। प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक आरोह भाग दो में संकलित गीत जल, दिन जल्दी जल्दी ढलता है से उद्धृत है। इस गीत के रचयिता हरिवंश राय बच्चन हैं। इस गीत में कवि ने एकाकी जीवन की कुंठा तथा प्रेम की व्याकुलता का वर्णन किया है। व्याख्या, कवि कहते हैं कि इस संसार में वह अकेला है, इस कारण उससे मिलने के लिए कोई व्याकुलता नहीं है, कोई भी व्याकुल नहीं है। उसकी उत्कंठा से प्रतीक्षा नहीं करता, वह भला किसके लिए भाग कर घर जाए। कवि के मन में प्रेम तरंग जगने की कोई भी कारण नहीं है। कवि के मन में यह प्रश्न आने पर उसके पैर शिथिल हो जाते हैं, उसके हृदय में व्याकुलता भर जाती है कि दिन ढलते ही रात हो जाएगी, रात में एकाकीपन और उसकी प्रिया की वियोग वेदना उसे अशांत कर देगी, इससे उसका हृदय पीड़ा से बेचैन हो उठता है, क्योंकि शाम होगी तो उसे अपनी प्रिया की याद आने लगेगी और जिससे उसे बेचैनी होने लगेगी। इसीलिए वो घर जाएं भी तो किसके इंतजार में जाएं, क्योंकि ये अकेलापन उनको बेचैन करेगा। आज हम पढ़ने जा रहे हैं अपनी आरोह बुक का चैप्टर जो प्रथम है, क्लास ट्वेल्थ की आरोह बुक है, उसका प्रथम चैप्टर है atmaparichay और एक गीत, जिसकी व्याख्या हम पहले वीडियो में कर चुके हैं। इस वीडियो में हम इसके प्रश्न उत्तरों को देखेंगे जो हमारी पाठ्यपुस्तक में दिए रहते हैं। इस पाठ में हमने देखा था कि यहाँ पर एक कविता और एक गीत जो है वो हरिवंश राय बच्चन जी द्वारा प्रस्तुत किया गया था। दोनों ही हमने पढ़े और समझे। अब उस पर आधारित प्रश्नों को देखते हैं। प्रथम प्रश्न हमारा पूछ रहा है, कविता एक ओर जग जीवन का भार लिए घूमने की बात करती है और दूसरी ओर मैं कभी ना जग का ध्यान किया करता हूं, विपरीत से लगते इन कथनों का क्या आश्रय है। यानी कि एक तरफ बोल रहे हैं कि मैं जग का भार लेकर फिरता हूं और दूसरी तरफ बोल रहे हैं कि मैं जग का ध्यान नहीं करता। तो जब आप उसको अपना भार लेकर उसका फिर रहे हैं और ध्यान नहीं कर रहे, तो दोनों अलग-अलग चीजें कथन उन्होंने यहाँ पर क्यों बोले हैं। तो क्या दिया है, संसार के आम लोगों की भांति कवि को भी अपनी जिम्मेदारियों का एहसास है तथा सुख दुख हानि लाभ को झेलते हुए अब वह अपनी जीवन यात्रा पूरी कर रहा है। यानी कि उसके ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं उनको पता है, सारी जो फीलिंग्स हैं उन्हीं सभी को देखते हुए अपनी जीवन यात्रा को पूर्ण कर रहा है। कवि संसार के प्रति अपने दायित्व को समझता है, वह सांसारिक कष्टों की ओर ध्यान नहीं देता, बल्कि वह संसार की चिंताओं के प्रति सजग है।
वह अपनी कविता के माध्यम से संसार को भारहीन और कष्ट मुक्त करना चाहता है। वह मार्ग में आने वाली चुनौतियों और रुकावटों की परवाह नहीं करता, बल्कि अपने कर्तव्य की पूर्ति करता है। अर्थात भार का मतलब यहां पर है कि जो उसके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं उन सभी को साथ में लेता है और साथ ही संसार में मिलने वाले सुख दुख सभी चीजों को वो भार के रूप में अपने साथ लेकर चल रहा है। लेकिन फिर दूसरा तरफ उन्होंने क्या दिया, दूसरी ओर मैं कभी ना जग का ध्यान किया करता हूं, मतलब जो जग ये बोलता है कि परवाह करो, ये नहीं करो, ऐसा नहीं करो, वैसा नहीं करो, उन सब चीजों का वो ध्यान नहीं करता है। वो सिर्फ और सिर्फ अपना ध्यान किए हुए चलता रहता है। क्वेश्चन नंबर टू है, जहां पर दाना रहते हैं, दाना रहते हैं वहीं नादान भी होते हैं, कवि ने ऐसा क्यों कहा है? तो दाना, दाना के मतलब यहाँ पे सांसारिक सुख, सुखों से लिया गया था और नादान मतलब वे मूर्ख जो उस सांसारिक सुखों को पाने के लिए रहते हैं। क्या दिया है, जहां दाना रहते वहीं नादा भी होते, पंक्ति के माध्यम से कवि कहता है जहां विलासिता एवं उपभोग के साधन होते, यानी वैभव के, जैसे कि हम बोलेंगे कि कार है आपकी, क्या कहते हैं, एसी है, टीवी है, या हम पब पार्टीज वगैरह में जाएं तो ये सब विलासिता के और हमारे उपभोग के साधन हैं। लोग वहीं रहना पसंद करते हैं, जहां पर ये सभी साधन होंगे लोग वहीं पे भी रहना पसंद करते हैं। मनुष्य सांसारिक माया जाल में उलझकर जीवन भर भटकता रहता है और वह अपने मोक्ष प्राप्ति के लक्ष्य को भूल जाता है। तो उन्होंने बोला कि व्यक्ति जो है इसी माया जाल में फंस जाता है और फिर उसकी जो मेन एम होना चाहिए मोक्ष प्राप्ति, वो इस एम से भटक जाता है। कवि सत्य की खोज के लिए अहंकार को त्याग कर जीवन के सदुपयोग पर बल दे रहा है ताकि मनुष्य जीवन सार्थक हो। यानी कि हमें इस जीवन के सत्य की खोज करना है, इन विलासिता भरी चीजों को त्यागना है, ऐसे विलासिता भरे जीवन का ये हमें प्रदभ्रष्ट करता है। तो ये हमें प्रेरक कर रहे हैं कि हमें सही रास्ते को अपनाना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, मैं और, और जग और कहां का नाता, पंक्ति में और शब्द की विशेषता बताइए। अब इसी एक पंक्ति में तीन बार और शब्द का इस्तेमाल किया गया है, इनकी क्या विशेषता है, क्यों कहा जा रहा है। अब देखिए इसमें हर एक और का मतलब अलग है, इसलिए यहां पर यमक अलंकार का इस्तेमाल किया गया है। तो कैसे दिया, यहां और शब्द का प्रयोग तीन बार हुआ है, अतः यहां यमक अलंकार है। इस प्रकार अनेकार्थी शब्द के रूप में प्रयुक्त हुआ है, मतलब एक ही अर्थ के कई अलग अलग, मतलब एक शब्द के कई अलग अलग अर्थ हैं। और है और उसके अलग अलग अर्थ हैं, तो ये अनेकार्थी हो गया। और जहां पर एक ही शब्द के अलग अलग अर्थ हो तो वहां पर क्या होता है, आपका यमक अलंकार भी होता है। अब तीनों और के हम मतलब अलग अलग समझेंगे। पहले और यानी कि इस वाला और में जो मैं के साथ लगा हुआ है, इसमें क्या है, मैं कवि स्वयं को आम आदमी से अलग विशेष भावना प्रधान व्यक्ति बताता है। वहां वो अपनी तरफ इशारा कर रहा है, वो आम लोगों से अपने आप को अलग बोल रहा है और उसकी भावनाएं जो हैं बहुत अधिक हैं, ये चीजें कवि बता रहा है। फिर दूसरा और उसी के बगल में दूसरे और के प्रयोग में संसार की विशिष्टता को बताया है। दूसरा और में क्या बताया है, उसने जग की तरफ इशारा किया है, यानी ये संसार की तरफ इशारा किया है। तीसरा और, और कहां, तो तीसरे और के प्रयोग संसार और कवि में किसी तरह के संबंध को नहीं दर्शाने के लिए किया गया है। मतलब ये और बताया गया है कि कवि और इस संसार में दोनों में किसी भी तरह का संबंध नहीं। अब संसार का मतलब है इस संसार में रहने वाले लोग, जो ये लोग हैं उनका एम अलग है, वैभव, धन संपत्ति, उपभोग, विलासिता। लेकिन कवि का क्या है हमारा, कवि ने उसने अपने प्यार को, अपनी भावनाओं, अपने ये विचारों को महत्ता दी। तो वो बोल रहे हैं कि इस संसार और मेरा, इन दोनों का ही कोई संबंध नहीं है। वो तीसरा और इसलिए उन्होंने प्रदर्शित किया है। क्वेश्चन नंबर फोर हमारा है, शीतल वाणी में आग के होने का क्या आश्रय है। सबसे पहले जो होता है शीतल वाणी में आग लिए, अब शीतल मतलब ठंडा और आग मतलब गर्म, तो अब ये दोनों चीजें विपरीत हैं कि नहीं विपरीत हैं? तो इसमें सबसे पहले हम ये देख रहे हैं कि ये है क्या। तो सबसे पहले हम शिल्प सौंदर्य निकाल लेते हैं। ये विरोधाभास अलंकार आ रहा है हमारा, क्यों दो शब्द बिल्कुल अलग अलग है। तो सब हमने इससे पहले शिल्प सौंदर्य निकाला, फिर इसका आशय स्पष्ट करेंगे। जैसे यहाँ दिया है, कवि ने यहाँ विरोधाभास अलंकार का प्रयोग किया है। इसका आशय यह है कि कवि अपनी शीतल और मधुर आवाज में जोश, आत्मविश्वास, साहस, दृढ़ता जैसी भावनाएं बनाए रखता है। उसकी वाणी शीतल है, लेकिन उसमें वो सभी चीजें भरी हैं जो एक प्रफुल्लित व्यक्ति में होती हैं। दृढ़ता है, आत्मविश्वास है, उत्तेजना है, सभी कुछ वो उसके अंदर भरे, जिसको उसने आग की संज्ञा दी है, ताकि वह लोगों को जागृत कर सके। उसकी शीतल आवाज में विद्रोह की आग छिपी है, यानी कि उसकी जो शीतल वाणी है उससे वो लोगों को जागृत करना चाहता है, उनके अंदर विद्रोही प्रवृत्ति को पैदा करना चाहता है, ताकि वो चेंज ला सके। इस वैभव वाले जीवन से निकलकर जो है वो अपने मेन लक्ष्य यानी मोक्ष की प्राप्ति की तरफ ध्यान दे सके।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे किस बात की आशा में नीड़ों से झांक रहे हैं? तो ये गीत हमारा जो है दिन जल्दी जल्दी ढलता है उससे लिया गया है। उसमें बच्चे किस आशा में झांक रहे थे? दाने की आशा में। माता पिता के आगमन पे उनको भोजन प्राप्त होगा, इस आशा से वो अपने नीड़ों अर्थात घोंसलों से झांक रहे थे। पक्षियों के बच्चे दिन भर अपनी मां की प्रतीक्षा में इस आशा से नीड़ों से झांक रहे थे कि शाम को लौटते समय वे उनके लिए भोजन लेकर आएगी और उन्हें ममता का मधुर स्पर्श प्रदान करेगी, भोजन भी खिलाएगी और मां का जो मधुर स्पर्श होता है वो भी उनको प्राप्त होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिन जल्दी जल्दी ढलता है कि आवनति में कविता की किस विशेषता का पता चलता है? अब यहाँ पर जल्दी जल्दी में जो बार बार ये इस वाक्य को जो है उन्होंने कई बार इस्तेमाल किया है, सिर्फ जल्दी जल्दी की आवनति यहाँ पर नहीं हो रही है, दिल जल्दी जल्दी ढलता है इस पूरे गीत में उन्होंने तीन या चार बार इस्तेमाल किया है। तो इस आवनति से क्या पता चलता है? दिन जल्दी जल्दी ढलता है कि आवनति से यह प्रकट होता है कि प्रेम में डूबे और लक्ष्य की तरफ बढ़ते बढ़ने वाले मनुष्य को समय बीतने का पता नहीं चलता। गंतव्य का स्मरण पथिक के कदमों में स्फूर्ति भर देता है। अर्थात जिसके अंदर अपना एम डिसाइडेड हो, उसको पता हो कि उसे क्या करना है, तो वो अपने काम में लग जाता है और फिर कितनी जल्दी समय बीत जाता है ये हमको पता ही नहीं चलता। अर्थात जैसे चिड़िया है, वो दाना पूरा दिन टहलती है, सब होती है और जल्दी जल्दी दाना चुगती है कि अपने बच्चों के लिए लेकर आएगी। अब उसका लक्ष्य क्या है कि उसके बच्चे भूखे हैं, उनका घोंसले में इंतजार कर रहे हैं। इस आशा में जब वो सब काम कर रही थी तो कितनी जल्दी दंड ढल गया उसको पता ही नहीं चला। उसी तरह पथिक, पथिक थका हुआ था, वो जल, वो क्या कहते हैं कार्य कर रहा था कि जल्दी घर को पहुंचे, शाम को वो अपने, क्योंकि उसके घर में उसके सभी लोग इंतजार कर रहे हैं, तो इस वजह से वो जल्दी जल्दी घर के सारे काम कर रहा था जिस काम से निकला था। इस वो रास्ते में ही उसको शाम हो गई तो उसे लगा कि कितनी जल्दी दिन ढल गया। क्यों? क्योंकि उसका एम डिसाइडेड था कि अपना काम पूर्ण करके उसे जल्दी घर पहुंचना है, और इसी चीज में कि जल्दी उसे घर पहुंचना है, इसी स्फूर्ति में उसके कदम जल्दी जल्दी पथ पे आगे बढ़ने लगते हैं। तो इस तरीके से इस पाठ के सभी प्रश्नोत्तरों को हमने यहाँ खत्म किया और इसके साथ ही हमने ये चैप्टर भी खत्म किया। बहुत ही अच्छा चैप्टर था, बहुत ही सबसे बहुत जरूरी है कि इनमें जिन भी छंदों को आपको समझाया गया है बहुत ध्यान से समझिएगा, क्योंकि इस पर बहुत तरह के प्रश्न बनते हैं। Thank you for watching, bye bye.